Hello everyone, welcome you all at Lokesh sir unlimited study zone. So specially UP TGT PGT के इस स्पेशल एंड इसमें ये कह लीजिए कि कुछ क्वेश्चन हम लोग जीआईएस के भी ले, लेने वाले हैं, मतलब एक हायर लेवल का एक क्लास है। तो इसकी इस स्पेशल सीरीज़ में जहाँ पर हम PYQs करने वाले हैं, इन सब में आप सभी का स्वागत है। आइए करते हैं कुछ PYQs, बेहतरीन क्वेश्चन जो कि बिल्कुल एक नए टाइप के कंसेप्ट लेकर के अपने साथ चलते हैं। तो देखिए, सबसे पहला क्वेश्चन मैं आपके सामने उठाता हूँ। ये क्वेश्चन है, आपको फाइंड करना है limit x tends to zero positive, okay, x log x whole to the power n. ये देखिए आपके पास में limit x tends to zero positive x log x whole to the power n. अब आपने जीरो पॉजिटिव क्यों किया है? देखिए, क्योंकि अगर आप लॉग एक्स का ग्राफ देखते हैं तो लॉग एक्स का ग्राफ कुछ इस तरीके से आता है, ओके, ये देखिए। तो जीरो नेगेटिव की संभावना है तो कुछ जाने की है ही नहीं, मतलब लॉग जीरो नेगेटिव जो होता है, मतलब जो लॉग होता है वो नेगेटिव में क्या होता है, नॉट डिफाइंड होता है, ओके, मतलब उसकी वैल्यू होती नहीं है। और अगर आप लॉग जीरो की वैल्यू बात कर लें तो लॉग जीरो कितना होता है, इन्फानाइट होता है लॉग जीरो, ठीक ना। तो इन दोनों चीज़ों को ध्यान में रखते हुए इस क्वेश्चन को किया जा सकता है, इसलिए ये क्वेश्चन यहाँ पर लिया गया है। आइए एक इस क्वेश्चन को करते हैं। तो सबसे पहले क्वेश्चन का एग्जैक्टली फॉर्मेट क्या है, पहले क्वेश्चन के फॉर्मेट को डिस्कस कर लेते हैं। तो क्वेश्चन हमारे पास दिया गया है limit x tends to zero positive x log x whole to the power n, है ना, लॉग एक्स कंप्लीट है, सॉरी लॉग एक्स यहाँ पर कंप्लीट है, log of x whole to the power n. अगर मैं यहाँ पे x tends to zero put करता हूँ, है ना, x tends to zero put करता हूँ तो देखिए इसकी जो फॉर्मेट बन रही है वो क्या बन रही है, जीरो इंटू ये एक्चुअली ये क्या बन जाएगा आपके पास, माइनस इन्फानाइट, वो इन्फानाइट ही एक तरीके से, तो मतलब जीरो इंटू इन्फानाइट बन जाएगा। ये ये जो फॉर्म बन रही है वो क्या बन रही है, जीरो टू इन्फानाइट बन रही है। मतलब कि अगर आप एक्स टेंड्स टू जीरो जा रहे हैं, है ना, क्या कह सकते हैं कि अगर आप एक्स टेंड्स टू जीरो जा रहे हैं तो आपके पास में ये जो <clears throat> एक्स टेंड्स टू जीरो जा रहे हैं तो आपके पास में जो लॉग एक्स जा रहा है वो इन्फानाइट बन रहा है, तो ये फॉर्मेट बन जाएगी किसकी, जीरो इंटू इन्फानाइट की। इस चीज़ से मतलब नहीं, खैर चलिए अब इसको अपन को सॉल्व करना है। तो आपको पता होगा कि जीरो इंटू इन्फानाइट की फॉर्म को सॉल्व करने के लिए क्या करते हैं अपन, इसको इसको अपन या तो जीरो बाई जीरो बना लो या इन्फानाइट बाई इन्फानाइट बना लो, दो रूल्स होते हैं जीरो इंटू इन्फानाइट की फॉर्म को सॉल्व करने के लिए। तो मैं क्या करता हूँ, limit x tends to zero plus, okay, log x whole to the power n और डिवाइडेड बाई कितना कर दिया, वन बाई एक्स। अब ये ऐसा करने से ये किसकी फॉर्म में बन चुका है, ये हमारे पास फॉर्म आ चुकी है इन्फानाइट बाई इन्फानाइट, ठीक है ना। और इन्फानाइट बाई इन्फानाइट में मैं एल हॉस्पिटल इस्तेमाल कर सकता हूँ, तो यहाँ पे मैं एल हॉस्पिटल इस्तेमाल करूँगा, सॉरी, तो एल हॉस्पिटल इस्तेमाल करने से देखिए किस तरीके से ये क्वेश्चन सॉल्व होगा। अब एल हॉस्पिटल का हम यूज़ करते हैं, देखते हैं कि एल हॉस्पिटल का यूज़ करने से ये क्वेश्चन किस टाइप से सॉल्व होता जाएगा।
देखिए तो क्या करूँगा मैं, limit x tends to zero positive, okay, हाँ एल हॉस्पिटल का इस्तेमाल करूँगा तो ऊपर कितना आ जाएगा, देखिए आपके पास में ऊपर आ जाएगा n log x to the power n minus one और ये हो जाएगा वन अपॉन एक्स और ये कितना हो जाएगा minus one by x square. तो x से एक x मैंने कैंसिल कर दिया तो फाइनली अपने पास कितना आ गया, limit x tends to zero positive और n log of x to the power n minus one whole divide by कितना है माइनस वन अपॉन एक्स। अगर अभी भी आप जीरो पुट करते हैं तो इन्फिनिटी अपॉन इन्फिनिटी की स्ट्रक्चर बन रही है, मतलब हमको इसको फिर से एक बार डिफरेंशिएट करना पड़ेगा। तो चलिए इसको हम फिर से डिफरेंशिएट कर देते हैं, एक बार ले चलते हैं इसको नेक्स्ट पेज पे, ठीक है। यहाँ पर हम आ गए थे, आइए इसको डिफरेंशिएट करते हैं एक बार फिर से। तो क्या हो जाएगा, लिमिट एक्स टेंड्स टू तो जीरो ही चलेगा, आपके पास में ये क्या है एन है, तो ये हो जाएगा एन माइनस वन और log x to the power कितना हो जाएगा एन माइनस टू और फिर वन अपॉन एक्स और फिर से इसका एक माइनस ये वाला और एक माइनस नया वाला, तो माइनस वन का स्क्वायर कर दीजिए क्योंकि आपने दो बार डिफ्रेंशिएट कर दिया, दो माइनस आ गए हैं और ये कितना आ जाएगा वन अपॉन एक्स स्क्वायर आ जाएगा। एक्स से फिर से एक्स कैंसिल हो रहा है तो आपके पास क्या बन गया, limit x tends to zero positive, ठीक है, यहाँ भी प्लस कर लीजिए, limit x tends to zero positive n into n minus one into n minus two, okay, और यहाँ पे कितना कुछ नहीं, और यहाँ पे एन माइनस वन ही था, एन माइनस टू तो अभी आया ही नहीं ना, तो n into n minus one और क्या बच गया है log of x to the power n minus two, log x की whole power n minus two and upon में कितना बच गया वन अपॉन एक्स, ठीक है ना। अब देखो एक चीज़ का यहाँ से रियलाइजेशन ये हो रहा है कि आप इसको सॉल्व करते जा रहे हो, ये एन प्रोड्यूस करता जा रहा है, आखिर ये कहानी कब जाके रुकेगी? जब आप इसको एंथ टाइम डिफरेंशिएट करोगे, जब क्योंकि दो बार कर रहे हो तो लॉग एक्स की पावर एन माइनस टू आ रहा है, जब इसको एन टाइम आप डिफरेंशिएट करोगे तो फाइनली ये जा करके कितने पे रुक जाएगा। देखो जब आप इसको एन टाइम आप डिफरेंशिएट कर दोगे तो एन टाइम डिफरेंशिएट करने पर एल हॉस्पिटल लगाने पर देखिए क्या स्ट्रक्चर बनेगी आपके पास में, आपके पास में बनेगी n, n minus one, n minus two, okay, and up to up to up to log x की जगह कितना आ जाएगा अपने पास three into two into one और फिर लॉग एक्स का हो जाएगा वन अपॉन एक्स और यहाँ पर कितना हो जाएगा minus one upon x square, but याद रखो माइनस वन की पावर एन आएगा क्योंकि एन टाइम्स डिफरेंशिएशन में माइनस वन पावर की फॉर्म में एन प्रोड्यूस कर रहा है। एक्स से एक्स आपने कैंसिल कर दिया, ठीक है। देखिए अब आपके पास में क्या है, एन की वैल्यू आपको पुट करनी है, सॉरी आपको एक्स की वैल्यू आपको पुट करनी है, ठीक है ना।
x की वैल्यू आपको पुट करनी है। तो ऊपर तो आपके पास क्या बन चुका है, ऊपर आपके पास फैक्टोरियल एन बन चुका है, ऊपर आपके पास कितना बन चुका है फैक्टोरियल एन, और नीचे something upon zero equals to कितना हो जाएगा इन्फिनिटी, क्योंकि x की जगह यहाँ पे आप जीरो पुट करोगे तो इन्फिनिटी आ जाएगा, n something upon infinity equal to कितना होता है जीरो। तो इस क्वेश्चन का जो करेक्ट आंसर आएगा लिमिट का वो कितना आ जाएगा, जीरो आ जाएगा, ठीक है ना। तो अपने आप में बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन है ये, इसलिए यहाँ पर मैंने आपको ये क्वेश्चन कराया है, इसको प्रैक्टिस कीजिए। Thank you. हाँ ये देखिए इसमें limit x tends to zero plus ही चलेगा, यहाँ पर क्या चलेगा, limit x tends to zero plus every time. अब मैंने यहाँ पे एच में सब्सटीट्यूट नहीं किया है, नहीं तो आप भी कर सकते हो, ओके। तो इस तरीके से ऊपर का जो डिफरेंशिएशन यहाँ पे आ चुका है, ऊपर एक कांस्टेंट वैल्यू आई है और नीचे माइनस वन की पावर एन और वन अपॉन एक्स स्क्वायर आ गया था, एक्स से एक्स कैंसिल हो गया था। तो आप इसको ऐसे भी समझ सकते हो, ऊपर क्या हो चुका है, ऊपर आ चुका है कांस्टेंट वैल्यू, या इसको लिख लो फैक्टोरियल एन, और नीचे कितना है माइनस वन की पावर एन, और अपने पास कितना बचा है वन अपॉन एक्स, और आपका चल रहा है limit x tends to zero plus है। तो एक्स की वैल्यू जब आप पुट करोगे जीरो तो something constant n upon infinite हो जाएगा, तो आपको क्या वैल्यू प्रोड्यूस करेगा zero. So this is done. चलिए अब, अब एक नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं जो आपके एग्जाम में आ चुका है। अगला pyq देखते हैं। देखिए क्वेश्चन पूछा गया है कि limit x tends to infinity x to the power n upon e की पावर x की वैल्यू क्या होगी, और आपके सामने दिया गया है मतलब x की पावर n ई की पावर x की वैल्यू क्या होगी। देखिए इस क्वेश्चन को करने के लिए आपके पास में तीन केस बनते हैं। सबसे पहला x is greater than zero, sorry x is greater than zero नहीं, n is greater than zero, तो n की वैल्यू पर डिपेंड करेगा, n is greater than zero। तो सपोज आप यहाँ पे मान लीजिए n इक्वल टू टू लेके चलते हैं, तो n इक्वल टू टू लेके चलते हैं तो ये क्या बन जाएगा, limit x tends to infinity, है ना, x की पावर टू अपॉन ई की पावर x, ये हो चुका है। अब आप इसको डिफरेंशिएट कर दीजिए, है ना, तो इसको डिफरेंशिएट करेंगे तो ये कितना आएगा टू एक्स अपॉन ई की पावर x। एक बार इसको फिर से डिफरेंशिएट कर दीजिए तो लिमिट तो चलेगी ना। अगला डिफरेंशिएशन करेंगे limit x tends to infinity कितना आ जाएगा टू अपॉन ई की पावर एक्स। अब आप लिमिट पुट कर देंगे तो टू अपॉन ई की पावर इन्फिनाइट, आंसर कितना आ जाएगा जीरो। तो सबसे पहला n ग्रेटर देन जीरो के केस में, है ना, n ग्रेटर देन जीरो के केस में अगर आप n की वैल्यू जीरो से बड़ी रख रहे हैं तो इसका आंसर कितना आ रहा है, इसका आंसर आ रहा है आपका that time infinite आ रहा है, सॉरी जीरो आ रहा है। तो इस एक्सप्रेशन का जो आंसर आपके पास में कितना आ रहा है, जीरो आ रहा है। सेकेंड केस में लेता हूँ n equal to zero, second case में ले लेता हूँ n इक्वल टू जीरो। अगर आप n इक्वल टू जीरो पर टेस्ट करते हैं तो limit x tends to infinity n equal to zero पे x की पावर जीरो कितना हो जाएगा, वन हो जाएगा अपॉन ई की पावर x, और वन अपॉन ई की पावर इन्फिनिटी कर देंगे तो वन अपॉन ई की पावर इन्फिनिटी अगेन कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा। अब देखिए थर्ड सेगमेंट जो बनता अपना, थर्ड जो बनेगा वो लेस देन जीरो के लिए करते हैं, ओके, लेस देन जीरो के लिए। तो लेस देन जीरो के लिए आप x लेस देन जीरो नहीं लेना, बार बार कंफ्यूज हो रहे हैं, n लेस देन जीरो लेना, ओके। तो आप n की वैल्यू कितनी ले लीजिए, माइनस टू ले लीजिए, सपोज आपने माइनस टू ले लिए तो आपके पास क्या बन जाएगा question, limit x tends to infinity, okay, x की पावर n था, है ना, x की पावर n और n यहाँ पे आपने कितना लिया माइनस टू, तो x की power minus two upon e की पावर x।
यस, इसको मैं क्या लिख सकता हूँ, इसको मैं लिख सकता हूँ limit x tends to infinity one upon x का स्क्वायर इंटू ई की पावर कितना हो गया है, एक्स हो चुका है। इसमें हमको एल हॉस्पिटल लगाने की भी जरूरत नहीं है। यदि हम एक्स की इन्फिनिटी वैल्यू पुट करेंगे तो ऑल टोटल इन्फिनिटी हो जाएगा, तो आंसर कितना आएगा, जीरो। मतलब कि तीनों केसेस में आंसर जीरो आ सक आ रहा है। तो मैं समराइज़ कर सकता हूँ यहाँ पे इस क्वेश्चन को कि limit n tends to x tends to infinity, limit x tends to infinity, एक minute, limit x tends to infinity x to the power n upon e to the power x जो है उसके तीन केस बने हैं। Number one n greater than zero, n equal to zero and n less than zero, और तीनों पर इसकी जो वैल्यू आ रही है, तीनों पर जो इसकी वैल्यू आ रही है इक्वल टू कितनी आ रही है, जीरो। चाहे आप कोई भी केस उठा करके इसको सॉल्व कर लें, इसकी वैल्यू जीरो आएगी। So this is done. Okay, next question देखिए। अगला जो क्वेश्चन है वो बहुत ही ब्यूटीफुल क्वेश्चन है। क्वेश्चन में आपसे कहा गया है कि आपको फाइंड करनी है अगर if y is equal to tan square x plus cot square x है, ओके, तो आपको फाइंड करना है कि रेंज ऑफ y क्या होगी, रेंज ऑफ y, y की रेंज क्या होगी। देखिए बहुत प्यारा क्वेश्चन है, से कंसेप्ट लिखा हुआ है, बेसिक कंसेप्ट लगा हुआ है इसमें। आप इसको क्या लिख सकते हैं, y equal to tan square x plus one upon tan square x, one upon tan square x. अब यहाँ पर आप, अगर आपके पास एक्स को देखो आप, जो आपके पास में tan square x plus one upon tan square x है। अब एक आइडेंटिटी आपको मैंने बताई है कि p plus one upon p जो होता है, p plus one upon p जो होता है ऑलवेज लेस देन और इक्वल टू माइनस टू, मतलब इसकी मिनिमम वैल्यू क्या होती है, माइनस टू से छोटी होती है। ओके, एंड सेकेंड पॉइंट जो होता है p plus one upon p always greater than और इक्वल टू कितना होता है, प्लस टू, मतलब इसकी जो वैल्यू होती है हमेशा माइनस टू से छोटी होती है और हमेशा प्लस टू से क्या होती है, बड़ी हुआ करती है। तो इस तरीके से यहाँ पे जो हमारे पास tan square x, tan square x plus one upon tan square x जो है, ओके, आप देखें यदि इसको p support करें आप, बट ये स्क्वायरिक है, देखो अकेला नहीं है, स्क्वायरिक है, तो tan square x plus one upon tan square x जो है ये क्या होगा, ये लेस देन और इक्वल टू माइनस टू, जो कि पॉसिबल नहीं है, not possible, okay, not possible. क्यों? क्योंकि ये देखो ये स्क्वायर है और स्क्वायर कभी निगेटिव छोटा हो नहीं सकता है, ओके, तो इसकी वैल्यू कभी भी निगेटिव हो नहीं सकती है, तो ये गड़बड़ हो जाएगा, मतलब यहाँ पर ये नॉट पॉसिबल है, टू से छोटा तो नहीं होगा, ओके। अब अगला देखते हैं, सेकेंड पार्ट देखते हैं। दूसरा जो पार्ट है कि p plus one upon p always greater than और इक्वल टू टू, तो यहाँ पे कितना आ जाएगा, यहाँ पे आ जाएगा आपके पास में tan square x plus one upon tan square x, one upon tan square x is always greater than और इक्वल टू टू। ये हमारे पास क्या है, y, y is greater than और इक्वल टू टू, तो यहाँ पे देखिए जो वैल्यू निकलेगी हमेशा आपकी हम्म यहाँ पे जो वैल्यू निकलेगी आपकी y belongs to close interval two to infinite, y belongs to close interval two to infinite. तो इस क्वेश्चन, ऐसे क्वेश्चन को करने के लिए कंसेप्ट हमेशा याद रखिएगा। इसका जो मेन कंसेप्ट बनता है वो ये बनता है कि अगर कोई नंबर p है तो p plus one upon p always greater than or equal to two and p plus one upon p always less than or equal to minus two, ठीक है ना। मतलब ये जो वैल्यू हुआ करती है किसी भी नंबर के ओरिजिनल नंबर उसका रेसिप्रोकल कोई फंक्शन होता है, उसकी वैल्यू हमेशा टू से बड़ी होती है, माइनस टू से छोटी होती है। मतलब कुछ इस तरीके से देखिए, टू से बड़ी और माइनस टू से छोटी, ये वैल्यू इस तरीके से, मतलब माइनस टू से लेके प्लस टू के बीच में लाई नहीं करती है। तो आप लिख सकते हैं कि p plus one by p okay does not lying between, है ना, कहाँ माइनस, मतलब कि कितने नंबर से लेके माइनस टू से लेकर के टू के बीच में वैल्यू इसकी लाई नहीं करती है। ये भी एक छोटा सा कंसेप्ट बन जाता है। चलिए इस पर बेस्ड हम अगला क्वेश्चन बनाते हैं, एक और छोटा सा क्वेश्चन उठाते हैं। देखिए आपको क्वेश्चन आया y is equal to cos x plus sec x की वैल्यू फाइंड करनी है, y equal to cos x plus sec x। तो ये क्लियरली दिख रहा है कि y is equal to ये कितना है, ये है cos x और sec x equal to हो गया वन अपॉन कितना cos x है। अगेन ये p plus one by p की स्ट्रक्चर बन चुकी है और हम जानते हैं कि p plus one by p जो होता है वो हमेशा माइनस टू से छोटा होता है, okay, and p plus one by p जो होता है हमेशा प्लस टू से क्या होता है, बड़ा होता है। तो ये p plus one by p की ही स्ट्रक्चर है, मतलब रेंज ऑफ y जो निकलेगी वो कितनी निकलेगी, y belongs to minus two से छोटा तो minus infinity to minus two close interval union plus two से बड़ा मतलब टू से लेके इन्फानाइट, ठीक है ना। चलिए डन। चलिए जो अगला क्वेश्चन आया है वो कंसेप्ट से आया है, sum of nth root of unity, sum of nth roots of unity. तो sum of nth root of unity को समझने के पहले ये सबसे पहले इसको हम सॉल्व करते हैं कि nth root of unity होता क्या है। और थोड़ी सी आप इसको देखिए एक चीज़ की, अगर हम sum of roots of unity करते हैं तो होता क्या है हमारे पास। जैसे हमारे पास मान लो इक्वेशन है x square equal to one है, तो x square equal to one के रूट्स हमारे पास आते हैं, एक प्लस वन आता है एक माइनस वन आता है। यदि इसको मैं जोड़ देता हूँ तो प्लस वन और माइनस वन को यदि मैं ऐड करता हूँ तो आंसर कितना आता है मेरे पास, जीरो। अगला देखिए x cube equal to one यदि मैं लेता हूँ तो जो इसके रूट आते हैं वो कितने आते हैं, इसके रूट आते हैं वन ओमेगा और ओमेगा स्क्वायर। यदि मैं इन सबको ऐड कर देता हूँ तो one plus omega plus omega square again कितना हो जाता है, जीरो हो जाता है। अगर x की power four equal to one की मैं बात करूँ तो x की power four equal to one के रूट आते हैं one minus one iota minus iota, और इन सबको यदि मैं जोड़ दूँ तो one plus minus one plus iota plus minus iota, again इसका आंसर कितना आता है आपके पास में, जीरो आता है। मतलब कि ये जितने भी रूट्स हैं इन सब का जो सम आता है, ये सब का जो सम मिलता है आपको कितना मिलता है, जीरो मिलता है। मतलब आपके एक चीज़ बना लीजिए कि अगर आपके nth roots of unity होते हैं, nth roots of unity, ओके, तो इन सब का जो सम होगा आपको क्या मिलेगा, ज़ीरो मिलेगा। सारे रूट्स अगर प्रेजेंट हैं तो सम मिले, और एक रूट पक्का क्या होगा, वन होगा। एक रूट आपके पास में कितना होगा, वन होगा। चलिए तो मैं रूट्स निकालता हूँ। अब nth root of unity निकालते हैं, तो किस तरीके से निकालते हैं, देखिए x की पावर n equal to मैं वन ले लेता हूँ। ओके, x की power n equal to one, so x equal to कितना हो जाएगा, वन की power one by n, one की power one by n. X equal to मैं x देखिए वन को क्या लिख सकता हूँ, अगर मैं वन को लिखूँ कॉस की फॉर्म में, उसमें पोलर फॉर्म में, तो मैं वन को लिख सकता हूँ कॉस ऑफ, अब एन ऑलरेडी एग्जिस्ट है तो मैं एन को यूज़ नहीं करूँगा यहाँ पे इंटीजर के लिए, जनरल सोल्यूशन के लिए, तो मैं लिखूँगा इसको cos of two k pi plus minus i sine two k pi. क्यों? क्योंकि साइन टू टू के पाई की वैल्यू जीरो होती है, इसलिए प्लस यूज़ करो या माइनस यूज़ करो कोई फ़र्क पड़ने वाला नहीं है। होल टू दी पावर कितना हो गया, वन बाई एन, तो x equals to हो गया टू के पाई, डिमाइवर्स थ्योरम से एन नीचे आ जाएगा आइलर थ्योरम से, और plus minus i sine of two k pi, two k pi, two k pi divide by कितना, एन, ठीक है ना। तो आप यहाँ पे के की वैल्यू स्टार्ट करोगे कहाँ से, integral solution zero one two three, जितने आपको के की वैल्यूज़ यहाँ पे आपको रखनी है आप यहाँ पे के की वैल्यूज़ रखते जाइए और आपके पास में सम है ना of nth root of unity आपको निकल जाएगा। अगर आपके रूट्स निकलते जाएंगे, आप के की वैल्यू जीरो पुट कर दीजिए, के की वैल्यू वन पुट कर दीजिए। फॉर एग्जांपल देखिए, अगर मैं के की वैल्यू ज़ीरो पुट करता हूँ, ओके, के की वैल्यू ज़ीरो पुट करने पर मेरे पास पहला रूट आएगा अल्फ़ा वन, या उसको कहीं अल्फ़ा ज़ीरो भी बोल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। कितना आता है देख लीजिए, टू के की value zero, two pi by n, cos of two pi by n, ठीक है ना। एक सेकेंड, तो कितना बन जाएगा देखिए यहाँ पर यदि हम रूट की बात करते हैं तो यदि हम के की वैल्यू वन पर हमने रखा है, पहला रूट निकला है, तो कितना निकलेगा देखिए, ये कॉस भूल गया था मैं यहाँ पे, इसमें कॉस लगाना पड़ेगा, यहाँ पे कॉस आएगा। ओके, तो कितना बनेगा, cos of two pi by n plus i sine two pi by n. ये आपके पास जो है आपकी के की वैल्यू वन होने पर आपका पहला रूट बनेगा। चलिए के की वैल्यू अगर ज़ीरो डाल देता हूँ मैं, तो के की वैल्यू ज़ीरो डालने पर सब कुछ जीरो हो जाएगा, तो कॉस ज़ीरो कितना हो जाएगा, वन आ जाएगा। मतलब पहला जो आपके पास रूट अल्फ़ा ज़ीरो कह लो निकलेगा वो कितना निकलेगा, वन निकलेगा। एक्चुअली मेरे को पहले वैल्यू जीरो डालनी थी फिर वन डालनी थी, बट कोई बात नहीं, मैंने यहाँ पे पहले वन डाल दी, बाद में वन जीरो डाल दी है। सो फर्स्ट रूट आपका कितना निकलेगा, के इक्वल टू जीरो पर, एट के इक्वल टू जीरो पर जो आपका पहला रूट निकलेगा वो कितना निकलेगा, अल्फ़ा ज़ीरो कह लो उसको, क्या कहते हैं, वन निकलेगा। ठीक है, अब इस पर बेस्ड जो होते हैं आपके क्वेश्चंस आया करते हैं, इस पर बेस्ड आपके क्वेश्चंस आते हैं। चलिए इस पर बेस्ड क्वेश्चन मैं आपको करवाता हूं कि इस पर बेस्ड कैसा क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया। इस पर बेस्ड जो क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा गया था वो ये था, क्वेश्चन क्या था ये? क्वेश्चन था सिग्मा समेशन कह लो इसको, के की वैल्यू वन से लेकर के, के की वैल्यू वन से लेकर के कहाँ तक, टेन तक, के की वैल्यू वन से लेके टेन तक, ठीक है ना। और <clears throat> आपके पास में देखो कितना है, आपके पास में है के की वैल्यू वन से लेके टेन तक, sine of two k pi by eleven, okay, plus i cos of two k pi by eleven, ठीक है ना। तो ये देखिए ये क्या होता है, ये nth root हुआ करता है, मतलब इसका पक्का एलेवेंथ रूट निकाला गया होगा, ठीक है ना, के की वैल्यू वन से। तो सबसे पहले एक काम कीजिए, आई आप कॉमन ले लीजिए। अगर आप यहाँ पे आई कॉमन लेते हैं तो आपके पास आई कॉमन आ जाएगा। देखो तो क्या चलेगा, आई कॉमन आने के बाद के इक्वल्स टू वन से लेकर के कितना, टेन की इलेवन है, टेन तक गया है, ओके। मतलब सम ऑफ द रूट्स आपको कहाँ से कहाँ तक निकालने हैं, एक से लेके दस तक, मतलब कि दस रूट्स आपके पास दिए गए हैं। अगर ग्यारह रूट्स का सम होता तो कितना आता, जीरो, क्योंकि ऑल रूट्स का सम कितना होता है, जीरो। फिलहाल हम आई कॉमन ले रहे हैं, आई कॉमन लोगे तो ये क्या जाएगा, cos of two k pi by कितना, इलेवन, और ये आई कॉमन लोगे तो वन अपॉन आई हो जाएगा, मतलब minus i, one upon i equal to होता है कितना, minus i sine of two k pi upon कितना, इलेवन। अब प्रॉब्लम क्या है, प्रॉब्लम ये है कि ये अगर वन से लेके इलेवन होता तो अपना काम ये ये जो है ये पूरा का पूरा मैं इसको क्या कर देता, ज़ीरो कर देता। फिलहाल आयोटा देखो मल्टीप्लाई में है, तो आयोटा मल्टीप्लाई में है तो मैं इसको क्या कर लेता हूँ, बाहर कर लेता हूँ। आयोटा मल्टीप्लाई में है तो बाहर आ गया, क्योंकि आयोटा की पावर कुछ के वे तो है नहीं, तो वेरिएशन तो होगा नहीं उसमें, तो मैंने बाहर कर लिया। अब सिग्मा के इक्वल्स टू वन से लेकर के टेन तक दिया गया है, अंदर क्या है, cos of two k pi upon eleven, okay, minus i sine two k pi upon eleven. अब देखो अगर मैं इसमें एक टर्म ऐड कर दूं और एक टर्म माइनस कर दूं तो हिसाब बराबर बन सकता है मेरा। तो मैंने क्या किया, इसमें एक टर्म ऐड कर दिया, कौन सा वाला, जीरो पर। तो k equal to अगर आप जीरो पे पुट करोगे तो k equal to zero पे टू इंटू जीरो हो जाएगा, ये तो जीरो हो गया, और ये कितना हो जाएगा, मतलब अपन को प्लस वन ऐड करना पड़ेगा, और प्लस वन ऐड करोगे तो माइनस वन भी क्या करोगे, सब्ट्रैक्ट करोगे। अब देखो आई तो बाहर बैठा हुआ है, कोई दिक्कत है नहीं। अब देखो यहाँ से लेकर के अगर मैं यहाँ तक इसको मर्ज कर दूँ तो ये जो वैल्यू निकली हो किस पर निकली है, के इक्वल टू जीरो पर। तो मैं लिख सकता हूँ i sigma k equal to zero से लेके कितने तक, टेन तक, के इक्वल टू जीरो से लेके कहाँ तक, टेन तक, cos of two k pi upon eleven minus i sine two k pi upon eleven. और आपको पता है कि ये क्या है, सारे के सारे ग्यारह रूट्स का सम निकलेगा ये, ओके। और अंदर अंदर कितना बच गया, माइनस का वन। और आपको पता है कि ये सारे के सारे इलेवन रूट्स का सम कितना निकलता है, जीरो निकलेगा, because sum of all the roots equal to कितना होता है, जीरो। तो हमारे पास फाइनली आंसर कितना आएगा, आई और ब्रैकेट में जीरो माइनस वन, तो आंसर कितना हो गया, माइनस का आयोटा। तो इसका करेक्ट आंसर होगा माइनस आयोटा। बहुत ही प्यारा क्वेश्चन दोस्तों, तो इसको करिए। So it is done. Okay, तो thank you guys, आज की पी वाई क्यू क्लास के लिए इतना ही। नेक्स्ट क्लास में फिर मिलेंगे, धन्यवाद।